आपके घर के अंदर दिवार पे लगी हुई घड़ी, क्लॉक, यू तो आपको समय बताती है, लेकिन हम ये भी कह सकते हैं, ये आपको समय भी बताती है और आपका समय भी बताती है, वो कैसे? क्योंकि ये क्लॉक, अगर वास्तू के नेमों के अनुसार लगी है, फिर तो ये आपका जो समय चल रहा है, उसको संवारेगी, लेकिन अगर ये वास्तू के नेमों के अंदेखी करके लगी हुई है, वास्तू के नेमों के विपरीत लगी हुई है, तो ये आपके समय को बिग खाली घड़ी ही नहीं, आप देखिए आपके घर के अंदर जो आपके ड्रेसिंग रूम में शीशा लगा हुआ है, आप चेहरा देखने के लिए यूज करते हैं, आपके वाश बेसिन पे जो शीशा लगा हुआ है, अगर ये भी वास्तु के नियमों के अंदेखी करके लगा हुआ है ना, तो ये आपकी इमेज को दुनिया के आगे बिगाड सकता है, आप जो हैं, दुनिया को आप वो दिखेंगे नहीं, आप गलत दिखेंगे, और जब इमेज गलत होती है ना, ब्रेंडिंग गलत होती है, तो जीवन में बड़ी सारी चीजें जो हैं, स्पॉयल हो शुरू हो जाती है घर का dust bean घर का dust bean जो है हम घर का garbage फैंकने के लिए यूज़ करते हैं लेकिन dust bean जो है यह अगर वास्तू के नियमों के अंदेखी की जाए न तो यह आपके पैसे को garbage में डाल सकता है आपके घर की बरकत को garbage में डाल सकता है तो आज के वीडियो में हम यही च खर्चा करने वाले हैं कि घर की जो wall clock है यहां पर वास्तू के कौन से नियम लागू होंगी आपके घर का mirror है इसमें घर के वास्तू के कौन से नियम लागू होंगे आपकी dust bean है यहां पर कौन सी care करनी चाहिए ताकि आपको धन का loss न हो आपके resources का loss न हो नमस्ते, मेरा नाम है योगे शर्मा स्वागत है आपका हैपी लाइफ विद योगे शर्मा में और दोस्तों आके बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन भी इसको एकसेस कर पाता है और wall clock जो है ना इसकी जो shape है और इसके अंदर का जो dial का रंग है ये दो तत्व हैं जो बहुत ज्यादा मेटर करेंगे, चार दिशाईं होती है और चार ही उप दिशाईं, टोटल आठ दिशाईं होती है, चार दिशाईं कौन सी है North East, West, South और उप दिशाईं कौन सी है South East, South West, North East, North West ये चार दिशाईं जो हैं और चार उप दिशाईं इनको ध्यान रखेगा और इसकी shape और जो अंदर dial का रंग है आपको इनके अनुसार लगाना है केवल इतना भरी ख्याल रखना है फिर देखेगा wall clock किस तरह से आपके घर के वास्तु में सहायक बनती है घर के east में आप rectangular shape की clock लगाईए यहाँ पे rectangular shape की clock जो है यह आपको दुनिया के साथ जोड़ेगी यहाँ पे rectangular shape की clock लगाने से आपका जो social circle है यही आपकी तरक्की में आपकी सहायता करेगा लेकिन अगर गलती से यहाँ पे आपने round shape की clock लगा दी तो यही social circle अब आपके रास्ते का कांटा बन जाएगा यू तो देखने में context बहुत होंगे जुरूरत पढ़ने पे आपके साथ चलने वाला इंसान कोई नहीं होगा आप घर के पूर्व में white background वाली clock भी मत लगाईएगा आप घर के पूर्व में wooden background वाली हरे रंग की किसी भी shade की background वाली clock लगाईए और फिर देखिएगा कि किस तरह से जीवन में आपको समाज के थूत रख्की मिलती है south east की बात करें या south की बात करें इन दोनों जगा पे triangular shape की clock लगाईए triangular shape में background जो है yellow रख लीजिए background maroon रख लीजिए और फिर देखिएगा धन का प्रवाह भी कैसे बढ़ता है और फिर देखिएगा कि आपकी branding आपकी image कितनी मजबूत होती है और अगर हम बात करें आपके घर के south west area की यहाँ पे बिलकुल ही square shape की clock लगाईए और कोई shape यहाँ पे मत दीजेगा यहाँ पे येलो background में square shape की clock लगाईए और फिर देखिएगा जीवन में stability किस तरह से आती है और फिर देखिएगा आपको जो भी आता है अब वो धन में convert किस तरह से होता है और अगर बात करें west की यहाँ पे round shape की clock लगाईए यहाँ पे oval shape की clock लगाईए यहाँ पे white background यहाँ पे आप metallic background इस तरह की background वाली clocks लगा सकते हैं और अगर यह लगाएंगे आप जो भी करेंगे आप वो profit में convert होगा आप जो भी करेंगे वो waste नहीं होगा आपके काम 99 पे आके नहीं रुकेंगे समय का चक्र यहाँ पे आपके कामों को finish करने में और उस काम से आपको profit देने में आपकी पूरी सहायता करेगा North West में आप round shape की clock लगा सकते हैं North West में आप rectangular shape की clock भी लगा सकते हैं और यहाँ पे यह जो clock है यह दोनों आपकी सहायता करेंगी आपके efforts को आपके जो भी कोशिश ही होती है उसको पूरी तरह से profit में convert करने के और अगर बात करें North area की आपके North area में आपको केवल और केवल rectangular shape की clock ही देनी है clocks में बस आपको इतने ही rules का ध्यान रखना है और एक और बात को याद रखेगा clock में कभी भी blank जो clock आती है न artistic सी जो confusion create करती है वो मत करिएगा क्योंकि इससे क्या होगा art wise तो आप बहुत अच्छा कर लेंगे लेकिन इससे आपके समय का चक्र जो है न वो आपके जीवन को confusion में बदल देगा तो clock जो है बड़ी legible होनी चाहिए और बिलकुल देखते ही time का सही सही अंदाजा देने वाली clock होनी चाहिए और अगर अब बात करें हम आपके mirrors की देखिए जो शीशा होता है यह water element होता है घर के south east में या घर के south में आप शीशा मत दीजिए क्योंकि यहाँ पे हम शीशा देंगे तो यहाँ पे यह शीशा जो है आपके जीवन में पैसे की या मान रिज़त की कमी लेके आएगा अब suppose करिए आपका dressing room ही south में है या आपका wash vision ही उसे इसे area में है के south east यहाँ south के बीच में तो शीशा तो वहाँ पे लगेगा तब क्या किया जाए तब कुछ ऐसा arrangement करिए कि usage के बाद उस शीशे को ढख दिया जाए केवल इतना भर करिएगा और बाकी घर के किसी भी कोने में शी पिशा न लगा हो और dustbin ये एक बहुत ही important विशे है dustbin में कई बर क्या होता है कि घर के gate के पास होती है या आपके lobby area में होती है या किसी ऐसी जगह पे होती है जिसको change करना संभव नहीं होता है आप एक चीज याद रखेगा पंच तत्वों में जो कूड़ेदान है ना ये प्रित्वी element है तो आपको पीले रंग की एक tile या beige color मिट्टे के रंग की एक tile या मिट्टे के रंग का एक matte बस dustbin के नीचे रखते ना है आपके घर में कहीं पी भी dustbin पड़ी होगी न अब ये dustbin आपके घर के वास्तू की energy को खराब नहीं करेगी अब ये जो dustbin है ये आप आपके केवल garbage को ही dispose करने का काम करेगी आपके घर के कोई भी अच्छी उर्जा इस dustbin के थ्रूँ dispose नहीं होगी तो दोस्तों चाहे clock हो चाहे mirror हो और चाहे हो dustbin अगर आप वास्तू के इन सरल नियमों का ख्याल रखेंगे न तो यकीन मानिए ये चीज़े ना के वैल आपके घर के वास्तू का सही करेंगी बलके इसकी energy के थ्रूँ आपका जीवन भी जो है ना ये बहुत ही चुस्त दुरुस्त होगा और जीवन की जो कई समस्यें ऐसी हैं जो बिना उपाये के ही इनी साधनों के माध्यम से dilute होती रहेंगी तो ये थी मेरी छोटी सी कोशिश आपक वास्तू के energy से रूबरू कराने की तो चले बहुत जल्द मिलते हैं नए topic एक नए विशे के साथ अपना कूब ध्यान रखेगा नमस्कार